उसने बहुत ध्यान से किया था। लेट्स स्टार्ट. निम्नलिखित में से कौन सी नदी सप्त सिंधु से संबंधित नहीं है? नहीं है, राइट। सो आंसर देखिए आप कौन कौन सा आंसर हो सकता है, क्या प्रॉस्पेरिटी है इसकी, राइट। सभी लोग ध्यान से करें इस क्वेश्चन को। यस, कौन सी नहीं है सप्त सिंधु से? तो कल मैंने आपको सप्त सिंधुओं के बारे में बताया था। यस, वंडरफुल, शाबाश। जिन्होंने कल की क्लास ढंग से की होगी वो इसको बहुत आसानी से कर ले जाएँगे। अगला है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कल मैंने कुछ टर्मिनोलॉजीज कराई थी, पॉलिटिकल टर्मिनोलॉजीज, उसके बारे में बात करते हैं। Consider the following pairs with regarded to the Vedic period, यानी वैदिक काल से संबंधित चीजों के बारे में विचार करें, राइट। वैदिक काल से के संबंध में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। एक तरफ है विश, विश क्या मेड ऑफ द ग्राम से, मेड बाय ग्राम्स, जन हेड बाय विश, ग्रामीणी हेड ऑफ ग्राम, राजन हेड ऑफ जन्स। तो निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें और पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है या कौन कौन से सही है। विश ग्रामों को मिलाकर बनाते थे, जन विषयों के मुखिया को बोलते थे, ग्रामीणी ग्राम का मुखिया होता था और राजन जो है वो जन का मुखिया होता था। Which is the following pairs, कौन सा निम्नलिखित में सही है? केवल एक और दो, एक और तीन, चार या केवल दो, ओनली टू। ध्यान से देखिए, बहुत क्वेश्चन कराऊँगा एनसीईआरटी तो तुम्हें एकदम याद करा के छोड़ दूँगा कि एकदम एक कंसंट्रेशन आपका डेवलप होगा। अब हमने जो पढ़ा उस पर क्वेश्चन तुरंत के तुरंत होने चाहिए, तुरंत, राइट। विश, जन, ग्रामीणी और राजन, ध्यान से, ध्यान से करना है। कह रहा है इनकरेक्टली मैच, कौन सा गलत जो है वो सुमेलित है। ध्यान से पढ़िए, करेक्टली नहीं इनकरेक्टली बोल रहा है, कौन सा गलत है। हो गया, नेक्स्ट आ जाइए, थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे वैदिक काल के संबंध में राजन के दार्शनिक संरक्षक के रूप में जाना जाता था? Which one of the following are known as the philosopher और the mentor of the Rajan with regard to the Vedic period? With regard to the Vedic period किसे कहा गया है? पुरोहित, विश्पति, ग्रामीणी या जन को? किसे जो है वो राजा राजन के मेंटर के रूप में रखा गया है?
इतना डिफरेंस क्यों आ रहा है आपके आंसर में? कल आप लोगों ने क्लास की थी तो इतना डिफरेंस आप लोगों को नहीं आना चाहिए। अगर ध्यान से आप लोगों को क्या लगा, OJAANK SIR डेमो ले रहे हैं, OJAANK SIR दम निकाल देंगे पहली क्लास से ही, याद रखिएगा हमारे यहाँ बहुत फोकस किया जाता है इन सब चीजों पे। हाँ जी, क्वेश्चन दे दे के हालत खराब हो जाएगी। चलिए done. Which of the following is not the occupation of the people of the Vedic period? निम्नलिखित में से कौन से वैदिक काल के लोगों का व्यवसाय नहीं है? Right, which of the following is not the occupation of the people of the Vedic period? निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक लोगों का, लोगों का व्यवसाय नहीं है? Agriculture, trade, animal rearing, forestry, वानिकी। कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है? कृषि, व्यापार, पशुपालन और वानिकी। फिर से क्वेश्चन पढ़ लें ध्यान से, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर कल की क्लास याद होगी तो आंसर बिल्कुल सही निकलेगा। वंडरफुल। हर क्लास का हमें दम निकाल लेना, जो भी हम पढ़ रहे हैं उसका हमें आउटपुट नजर आना चाहिए। नेक्स्ट आ जाओ। Which of the following is related to the pre Vedic period? निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व वैदिक काल से संबंधित है? कौन सा पूर्व वैदिक काल से संबंधित है? सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद? यानी कि जो है रिलेटेड प्री वैदिक पीरियड से रिलेटेड कौन कौन से फैक्ट्स यहां पर अवेलेबल हैं हमारे पास। क्लियर? हम्म, डन। बताएं, यस नो कुछ तो बताइए। हाँ सर हो गया, गुड, शाबाश। काफी लोग आंसर दे रहे हैं। कुछ लोग जो केवल कमेंट करते थे वो गायब हो गए अचानक से, आज वो कुछ नहीं बोल रहे हैं। कुछ लोग लगे हुए हैं, बिल्कुल शाबाश, वेल डन, जो भी हो। सो क्वेश्चन आंसर हम बात करते हैं। फर्स्ट का सी आंसर मैच करें, फर्स्ट का सी, सेकंड का डी, फर्स्ट का सी, सेकंड का डी, थर्ड का ए, फोर्थ का डी एंड फिफ्थ का बी, एंड फिफ्थ का बी। फर्स्ट का सी, फर्स्ट का सी, सेकंड का डी, जो सेकंड है उसका डी है, थर्ड का ए, फोर्थ का डी और फिफ्थ का बी। कितने फाइव आउट ऑफ फाइव हैं पहले बताएँ कितने? शाबाश, वेरी गुड, वंडरफुल, बहुत बढ़िया। परसों जब मैंने कल टेस्ट लिया तो फोकस किया कि आप क्लास पे फोकस करें। अब देखिए, कल आपने कहा कि दो क्वेश्चन सर आपने पढ़ाया नहीं था लेकिन क्वेश्चन से लिया। मेरा कोशिश था कि आपका अटेंशन लेवल बढ़े। कई लोगों ने फर्स्ट डे सोचा अरे यार ये कुछ डेमो टाइप की क्लास चल रही है, ऐसे कुछ कर लेते हैं। फिर जब कल ध्यान दिया, अब आप देखिए कि सारे के सारे क्वेश्चन आपके आज के सेगमेंट से आए हुए हैं, तो उन सभी को सबसे पहले बधाई जिनके फाइव आउट ऑफ फाइव हैं। वंडरफुल। चलिए, जिनके पांच में से चार हैं ठीक ठाक है, कंसंट्रेशन में थोड़ा ध्यान है, और जिनके चार से कम है वो बहुत सीरियसली ध्यान दें। मैं बहुत रिक्वेस्ट कर रहा हूं, उनके लिए आगे रास्ते बहुत कठिन होने जा रहे हैं। 24 घंटे हो रहा है एग्जैक्टली आज से 24 घंटे पहले मैंने आपको ये टॉपिक पढ़ाया और आज मैंने सारे के सारे नोट्स से दिए। अगर आप टीचर के नोट्स को रिसाइट नहीं कर पा रहे, सिंपल सी चीजें, अभी तो बहुत सी कॉम्प्लेक्स चीजें आएंगी, ठीक है, तो वहां पर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, आपके लिए बहुत दिक्कतें होती चली जाएंगी और वो समस्या आपकी बढ़ती चली जाएगी। So you have to identify, अगर आपके चार से कम मार्क्स हैं, तीन दो एक, वो सभी बहुत फोकस हैं कि आप क्लास में फोकस नहीं कर पा रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग यानी आपको केवल रिसाइट रटने की आदत है और आप इस रटने के माध्यम से यूपीएससी को क्रैक नहीं कर पाएंगे। मैं पहले बता दे रहा हूं, यूपीएससी में तीन आयाम चाहिए। पहला बीटीएल यानी बिटवीन द लाइन, अंडरस्टैंडिंग करते हुए। दूसरा इंटरडिसिप्लिन यानी आपस में जोड़ते हुए। तीसरा ऐसे स्मार्ट नोट इसको क्विक रिवाइज कर सके। आप अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो कभी भी आपके मार्क्स नहीं आएंगे। अगर आप अभी भी देखें तो सभी लोगों से मेरा निवेदन है कि आप कोशिश करिए कि आप किसी भी तरीके से आप जो है वो अपने मार्क्स बढ़ाइए। जिनके भी मार्क्स कम है वो सभी बिल्कुल चिंता में आ जाएं कि बहुत ही ज्यादा दिक्कत आने वाली है और अपने बारे में सोचना शुरू करें, यार मैं क्या पढ़ रहा हूं, रिक्वायरमेंट क्या कह रहा है। ठीक है, डन। चलिए, क्लास के साथ क्वेश्चन की पीडीएफ दे दी जाएगी। ये तो अभी ट्रेलर है, ऐसे बहुत से क्वेश्चन। आपको ये बताने की कोशिश है कि टीचर अगर मेहनत कर रहा है, सोचो अगर ये लंबी चौड़ी पीडीएफ होती तब आपकी क्या हालत होती। एलडब्ल्यूएमआई नोट समझाते हुए एक एक पॉइंट को आपको बताया, तब आप पांच में से पांच मार्क्स लेकर नहीं आ पाए। तो अब आप ये सोचिए, आपका जो कॉन्सेप्ट को समझने की पावर है, जो आपकी जो एक सिस्टम कहते हैं वो डेवलप नहीं हो पा रहा है, इस पर आपको बहुत फोकस करने की जरूरत है। मैं ये ध्यान दिलाना चाहता हूं कि पढ़ना एक अलग बात होती है, पढ़कर सीखना एक अलग बात होती है, सीख कर क्वेश्चन करना।